फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए एक ऐसी मिठाई की रेसिपी लेकर आई हूँ जो खाने में बहुत टेस्टी बनती है और इसको बनाना बहुत आसान है। आ, बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स में ये वाली जो मिठाई है बनकर तैयार हो जाती है और जितने भी इंग्रेडिएंट्स हैं बहुत ही ईजिली हमें हमारे घर पर ही मिल जाते हैं। और इसमें हमें जो सिर्फ एक ही चम्मच घी का यूज़ करेंगे, तो जो लोग किसी वजह से घी खाना पसंद नहीं करते उनको भी ये मिठाई बहुत पसंद आएगी। तो चलिए फिर इसको बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए हमने सबसे पहले कोई भी एक कप या कटोरी मेज़रमेंट सेट के लिए सेट करना है। तो आधी कटोरी हमने ली है चावल का आटा और सेम कटोरी से आधी कटोरी ले लिए हमने बारीक वाली रवा सूजी ली है। और आपने इस चीज़ का ध्यान रखना है कि नाप के लिए एक ही कप या कटोरी सेट करना है। तो सबसे पहले हमने जो रवा लिया था और चावल का आटा इसको छलनी से अच्छी तरह से छान लिया है। तो अभी हम गैस का फ्लेम लो रखेंगे और गैस के फ्लेम लो फ्लेम पे हम इसको ऐसे लगातार चलाते हुए भून लेंगे। हम इसमें घी वगैरह कुछ भी ऐड नहीं कर रहे। तो हमने इस चीज़ का ध्यान रखना है, गैस का फ्लेम लो रखना और इसको ऐसे लगातार चलाते रहना। हाँ, गैस का फ्लेम अगर आपने हाई किया तो ये एकदम से जल जाएगा, कलर इसका जो अच्छा नहीं आएगा और मिठाई भी अच्छी नहीं बनेगी। तो इस चीज़ का ध्यान रखिएगा, लो फ्लेम पे इसको ऐसे लगातार चलाते रहिएगा। और सूजी और चावल के आटे को लो फ्लेम पे भूनने में जो हमें सात से आठ मिनट के करीब लग जाते हैं। तो अभी ये देखिए जो सूजी और चावल का आटा वो अच्छी तरह से भून चुका है। तो अभी हम इसको एक अलग प्लेट में निकाल लेते हैं। अभी सेम कढ़ाई में ये मैंने एक कटोरी लिया दूध और ये मलाई वाला दूध है, इसमें मैंने तीन से चार चम्मच जो दूध की मलाई होती है ना वो इसमें मिक्स कर दी है, वो डाल दी है। तो सेम कटोरी से डेढ़ कटोरी हम ले लेंगे दूध। अभी हम दूध में जो एक उबाल आने देंगे। जैसे ही दूध गर्म हो जाता है इसके बाद हम इसमें चीनी ऐड करेंगे। तो ये मैंने जो एक कटोरी से थोड़ी सी कम चीनी ली है, मीठा आप जैसा भी चाहें थोड़ा सा एक दो चम्मच कम या ज़्यादा भी इसमें कर सकते हैं। तो अभी देखिए हम चीनी को है जो दूध में एक बार अच्छी तरह से घुलने देंगे और इसी के साथ हम इसमें एक से दो चुटकी डाल देंगे हरी इलायची का पाउडर। बहुत ही अच्छा इससे फ्लेवर आता है, आपको पसंद है तो ज़रूर ऐड कीजिएगा, अदरवाइज़ आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। तो अभी हम चीनी को अभी इसमें अच्छी तरह से घुलने देंगे, थोड़ी देर के लिए इसको हम ऐसे ही चलाते रहेंगे। तो ये देखिए चीनी है जो दूध में वो अच्छी तरह से घुल चुकी है। तो अभी हमने जो सूजी रखी हुई थी ना और चावल का आटा भून कर रखा हुआ था प्लेट में, वो हम इसमें डालेंगे। तो इस टाइम पे आपने गैस का फ्लेम लो कर देना और एक हाथ से ये जो आटा है इसमें दूध में मिलाते जाना और दूसरे हाथ से हम इसको ऐसे चलाते जाएंगे। इससे जो गुठलियाँ बिल्कुल भी नहीं आएंगी। और आपने इस चीज़ का ध्यान रखना, गैस का फ्लेम इस टाइम पे लो होना चाहिए। तो अभी हम इसको दूध में अच्छी तरह से मिला देंगे। बहुत ही जल्दी है ये सारे दूध को सोख लेता है, सारा दूध ऑब्जर्व कर लेता है, ये देखिए। और हम इसको तब तक पकाएंगे जब तक ये एक डो फॉर्म में नहीं आना स्टार्ट हो जाता। जब ये पक जाएगा ना तो अपने आप ही कढ़ाई को छोड़ना स्टार्ट कर देगा, ये देखिए इस तरह से।
तो अभी जैसे इकट्ठा होने लग गया ना, अब हम इस स्टेज पे इसमें एक चम्मच डालेंगे देसी घी। बस हम इस मिठाई में यही सिर्फ एक चम्मच देसी घी इसमें ऐड करेंगे और घी डालने के बाद इसको अच्छी तरह से इसमें मिला देंगे। और ये देखिए इसने कढ़ाई को छोड़ना स्टार्ट कर दिया है। तो जब ये इस तरह से कढ़ाई को छोड़ना स्टार्ट कर देगा ना, तब तक आपने इसको पका लेना है। और गैस का फ्लेम है जो इस टाइम पे हमने लो रखा हुआ है। तो अभी हम इसको ऐसे इकट्ठा करेंगे। ये देखिए इस तरह से ये डो फॉर्म में आ गया और ये देखिए बहुत ही ईजिली इकट्ठा हो रहा है। तो मिठाई का हमारा मिक्सचर है जो बिल्कुल रेडी है। तो अभी हम गैस का फ्लेम है जो बंद कर देते हैं और इस मिक्सचर को हम एक अलग प्लेट में निकाल लेते हैं। और इस टाइम पे अब हम हाथों पे थोड़ा सा लगाएंगे देसी घी, हाथों को इस तरह से ग्रीस कर लेंगे और उसके बाद इस मिक्सचर को हम हाथों से अच्छी तरह से एक बार ऐसे मसल लेंगे, जैसे आटा गूंदते हैं ना, बस वैसे ही इसको ऐसे अच्छी तरह से सॉफ्ट कर लेंगे। तो ये देखिए मिक्सचर है हमारा जो मिठाई के लिए तैयार हो गया है। अब हम हाथों पे हल्का सा घी अगर आपको लगे तो आप लगा लीजिएगा। उसके बाद हम इसके छोटे-छोटे पेड़े बनाएंगे। तो आप जिस भी शेप में ये मिठाई बनाना चाहे, रोल बनाना चाहते हैं तो इसके रोल बना सकते हैं, पेड़े बनाना चाहे तो वो बना सकते हैं। तो मैं देखिए इस तरह से इसके जो पेड़े बना रही हूँ, इस तरह से बस। हाँ, हल्का सा हम इसको ऐसे सेट कर देंगे। इसके बाद मैंने लिया डेसिकेटेड कोकोनट यानी नारियल का बुरादा, तो उसमें हम इसको इस तरह से कोट करेंगे जिससे इस मिठाई की लुक और भी ज़्यादा अच्छी आ जाएगी। ये देखिए इसके बाद ये मैंने थोड़ा सा लिया है ऑरेंज रेड फूड कलर और, इस, और इसको ना थोड़े से पानी में मिक्स कर लिया है, बिल्कुल ऑप्शनल है। और एक हमने ले लिया टूथपिक, इस तरह से इसके ऊपर हम डॉट बनाएंगे। ये देखिए इस तरह से, इससे जो मिठाई की लुक है ना बहुत अच्छी आएगी और भी अच्छी मिठाई ये लगेगी। तो आपको अगर पसंद है तो आप इस तरह से इसको ज़रूर कीजिएगा, अदरवाइज़ आप इसको ऐसे ही है जो बना सकते हैं बिना कलर के भी। तो इसी तरह से हमने ये देखिए सारी मिठाई तैयार कर ली है और इतने इंग्रेडिएंट्स से हमारे ये सोलह पीस है जो सोलह पेड़े बनकर तैयार हुए हैं। मैं आपको एक तोड़कर भी दिखा देती हूँ। ये देखिए बहुत ही ज़्यादा ये सॉफ्ट बनते हैं, टेक्सचर बहुत अच्छा आता है। और इस मिठाई को आप है जो फ्रिज में आराम से स्टोर कर सकते हैं, छः से सात दिन के लिए आप इसको बनाकर है जो रख सकते हैं। तो बताइएगा मुझे आपको आज की ये रेसिपी कैसी लगी। चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, bell icon को प्रेस कीजिएगा। जल्दी ही हम लोग मिलेंगे एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए bye, take care, have a nice day friends.